बीते 27 जुलाई को ओल्ड राजेंद्र नगर के एक कोचिंग सेंटर में पानी भर जाता है, जिसमें तीन छात्रों की जान चली जाती है। मामले पर खूब राजनीति होती है। राजनीति के बाद मामला दिल्ली हाई कोर्ट में पहुंचता है, जहां बुधवार को मामले की सुनवाई करते हुए न्यायालय द्वारा इस घटना के लिए सरकारी सिस्टम को जिम्मेदार ठहराया जाता है। मामले की सुनवाई करने बैठी एक्टिव चीफ जस्टिस मनमोहन और जस्टिस तुषार राव की बेंच ने MCD को फटकारते हुए कहा कि इस तरह की घटनाएं सिस्टम का फेल्योर हैं, ये सब मिलीभगत से हुआ है, सभी ब्लेम-गेम खेल रहे हैं। ऐसे में किसी एक की जिम्मेदारी तय करनी होगी। अगर MCD अधिकारियों से पूछो कि नाली कहां पर है तो वो बता ही नहीं पाएंगे, क्योंकि वे अपने AC ऑफिस से बाहर ही नहीं निकलते। सिर्फ जूनियर अधिकारियों को सस्पेंड करके मामले का हल नहीं निकलने वाला। बता दें, इस मामले में अब अगली सुनवाई 2 अगस्त को होने वाली है, जिसमें MCD डायरेक्टर को हाजिर होने के लिए कोर्ट ने आदेश दिया है। कोर्ट ने यह भी कहा है कि कार्रवाई की रिपोर्ट को गुरुवार तक सुपुर्द किया जाए। साथ ही न्यायालय ने ये चेतावनी भी दी है, अगर जांच अधिकारी मामले की ठीक से जांच नहीं कर पाए तो यह केस सेंट्रल एजेंसी को सौंप दिया जाएगा। न्यायालय के इस आदेश को सुनकर मन में एक सवाल खड़ा होता है कि अगर इस दुर्घटना के लिए पूर्ण रूप से सरकार और सरकारी सिस्टम जिम्मेदार है तो अब उनके साथ क्या होगा जिन्हें इस घटना के आरोप में हिरासत में लिया गया है। कोर्ट में हुई इस सुनवाई के दौरान कोचिंग संस्थानों को रेगुलेट करने पर भी चर्चा हुई, जिसमें दिल्ली की शिक्षा मंत्री आतिशी, शहरी विकास मंत्री सौरभ भारद्वाज, विकास मंत्री गोपाल राय और मेयर शैली ओबराय मौजूद रहीं। साथ ही इस बैठक में ओल्ड राजेंद्र नगर, नेहरू विहार और अलग-अलग कोचिंग हब की तैयारी कर रहे UPSC स्टूडेंट्स के प्रतिनिधि भी मौजूद रहे। बैठक में स्टूडेंट्स ने कोचिंग सेंटरों की महंगी फीस, सेंटरों के बुनियादी ढांचे, कमरों का ज़्यादा किराया और ब्रोकरेज पर चिंता जताई। साथ ही अच्छा खाना न मिलने की भी बात कही, जिसका जवाब देते हुए शिक्षा मंत्री आतिशी ने कहा कि स्टूडेंट्स की इन शिकायतों को कोचिंग सेंटर के लिए बनाए जा रहे रेगुलेशन कानून में शामिल किया जाएगा। उम्मीद है कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। धन्यवाद।